पानी के गहराईयों में इतने राज दबे हुए हैं कि सालों से लोग उन राजों को सुलजाने में लगे हुए हैं लेकिन इसे जितना सुलजाने के कोशुश की जाते है ये उतना ही उलजता जाता है इन्ही राज को सुलजाने के क्रम में कई लोगों ने पानी की गहराई में कुछ ऐसी चीज़ों का पता लगाया जो वाकई हैरान करते हैं तो चुलिए इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी ही अजीब औ गरीब चीज़ों के बारे में बताते हैं जिनका पता हाल ही में समुद्र के गहराईयों में लगाया गया है। वैग्यानिकों ने बुलगेरिया मस्थित ब्लाक सी कोस्ट के पास एक ऐसी जगा का पता लगाया है। जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ हजारों साल पहले इंसान रहा करते थे। यह जगा बुलगेरिया के मशूर रोपोटामो रिवर के ठीक पास में ही है। लेकिन समय के साथ इस छित्र में पानी का स्तर बढ़ने लगा और धीरे धीरे ये पूरा हिस्सा समुद्र में समा गया। समुद्र की गहराई में वहाँ आज भी घरों के पिलर, बर्तन के टुकडे और लकडी के दर्वाजों से लेकर बड़े बड़े नाओं के टुकडे तक मौझूद हैं। जाँच के बड़ वग्यानिकों ने दावा किया कि ये सभी चीज़ें फिफ्ट मिलेनियम बीसी के आसपास की हो सकती हैं। इतने हजारों साल बीच जाने के बाद भी ये सामान पाने के गहराईों में सुरक्षित हैं। इसका कारण ये है कि जहाँ पर ये सभी चीज़ें मौझूद हैं, वहाँ ऑक्सिजन का स्तर बेहत कम है। ऐसे में वहाँ केमेकल रियाक्शन नहीं हो पाता। यही कारण है कि यहाँ मौझूद चीज़ों का अस्तित वह अब भी भाकी है। बुलिव्या और पेरू के बीच स्थित मशूर टीटी काका जील की गहराईयों में जब वग्यानिकों ने खोजबीन शुरू की तो वहाँ से उन्हें कुछ हैरान करने वाली चीज़ें मिलनी शुरू हैं। खोज के दोरान यहाँ पत्थर के बने कई चोटे चोटे बकसे मिलें। जील में फेकी जाती थी। यह जील वहाँ के लोगों के लिए एक पवित्र जगा थी। जहां वो अपनी धर्मिक आस्थाएं पूरी किया करते थे। हम सभी जैनते हैं कि आस्ट्रेलिया देश वास्तव में पूरी तरीके से एक द्वीब पे बसा हुआ देश है। अधिया इन से पता चलता है कि जब पहली बार लोग इस द्वीब पे लगभग 65,000 साल पहले रहने आये थे तब इस द्वीब का चेत्र फल आज के मकाबले कहीं ज्यादा बढ़ा था। इसका कारण ये था कि तब वहाँ पानी का स्तर आज से काफी कम यानि लगभग 262 फीट था। फिर कई हजार साल बाद यहां ऐसी स्थिती भी बनी। जब यहां पानी का स्तर गिरकर 426 फीट पे चला गया यानि एक बहुत बड़ा चेत्र सूखा पढ़ गया। इन जगों पे धीरे-धीरे लोग बसने शुरू हो गया। लेकिन फिर धीरे-धीरे पानी का स्तर बढ़ता गया और जहां लोग किसी जमाने में अपनी बस्तियां बसाकर रहते थे वो पानी में समाते चले गए। यही कारण है कि इन शेत्रों में कई बार ऐसी चीज़ें मिलती रही ह समुद्र की गहराईयों में पुरानी चीज़ों का मिलना आम बात है। लेकिन कुछ समय पहले ब्रेटिन के दो गोता-खोरों को कुछ ऐसी चीज़ें मिलें जिससे देखकर हर कोई धंग रह गया। दरसल यह गोता-खोर समुद्र में गोता लगाते हुए काफी गहराई त उन्होंने आनन फानन में पुलिस को फोन किया। दिरसल उस थैले में हजार डब्बो में बंद खतरनाक विसफोटक रख्या हुए थे। इनका अपयोग आम तोर पर खतरनाक बम बनाने में किया जाता है। यह विसफोटक समुद्र के गहराई में कहां से आय थे। अब तक यह पता नहीं लगाया जा सका। गल्फ ऑफ माक्सिकोत था करेबियन सी के बीच स्थित यूकाटन पिनिंस्वला पानी के अंदर मौझूद विशाल गुफाओं के लिए जाना जाता है। जब खोजी दल यहां पहुचा और इन गुफाओं के अंदर खोजबीन शुरू की तो उन्हें बेहत हैरान करने वाली चीज़ें मिलने शुरू ही। यहां मौझूद गुफाओं में बड़े-बड़े जैनवरों के कंकाल सुरक्षित तरीके से रख़्े हुए थे। वहां से लगभग 28 बेहत विशाल जैनवरों के कंकाल निकाल गये। इम में से कुछ कंका शेर, हाथी, बंदर, जंगली सूर और बाग हित्याधिके थे। लेकिन कई कंकाल ऐसे थे जिनके बारे में पता नहीं लगाया जा सका। वग्यानिकों ने जांच में ये जरूर पता लगाया कि कंकाल लगभग 10,000 साल पुराने हो सकते हैं। इतने पुराने होने के प्रेन का एक विशाल जहाज बहुत अधिक मात्रा में सोने चांदी और बेशकीमती पन्ने लेकर अपने मंजल के तरफ बढ़ रहा था। इसी दौरान ब्रिटिश सेना ने इस जहाज को लूटने के उद्देश्य से उस पे हमला कर दिया। हमले के दौरान इस जहाज पर स जहाज का कोई अतापता नहीं लग पाया। लेकिन 2017 में डबलियो एच ओवाई नाम की एक संस्था ने कॉलंबियाई सरकार को जानकारी दी कि जो जहाज लगभग 300 साल पहले समुद्र में डूब गया था वो जहाज कॉलंबिया की समुद्रे सीमा में मौझूद है। इस ज होना चाहिए। जब ये खबर बाहर आई तो स्पेन और ब्रेटन ने भी इस पर दावा कर दिया। इस जहाज पर एक के बाद एक देशों द्वारा दावा करने की बड़ी वज़ा ये है कि इस जहाज में इतने सोने, चांदी के सिक्के और जेवर रखे हुए हैं कि आज उ ये तो समय ही बताएगा। नमबर वान अंडर वोटर मुरॉक्कन सटी बिल्कि इस शेत्र में हजारों साल पुराने शेहर ही खोचने की कोशश हो रही है। दरसल आतिहासिक तत्थियों से पता चलता है कि किसी जमाने में इस शेत्र में एक बड़ा सा शेहर हुआ करता था। लेकिन ये समय के साथ समुदर के गहराईउं में समाता गया। उसे शेहर को खोचने के लिए इन शेत्रों में लगातार आक्योलाजिकल डेपार्टमेंट अपनी खोच करता रहता है। इस दौरान समुदर के गहराईउं से मानव कंकाल समेत कई अजीबों गरीब चीज़ें प्राप्त होती रहती हैं। अब देखने वाली बात यह है कि जिसकी यह तलाश कर रहे हैं वो कब पूरे होते हैं। तो दोस्तों ये थी आज के विडियो। विडियो कैसी लगे आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। सथ इस विडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर धावालें। थान्देबाद।